Namaskar Doston, Nityasadhana में आपका स्वागत है। दोस्तों, अपने जीवन में धन, सुख, समृद्धि पाने के लिए हम पूजा पाठ करते हैं, जिससे कि हमारा और हमारे परिवार का जीवन खुशहाल रहे। आज हम दोस्तों बात करते हैं भगवान विष्णु की। दोस्तों, अगर हम भगवान विष्णु की पूजा करते हैं तो सदैव माँ लक्ष्मी की कृपा हमारे ऊपर बनी रहेगी। आप फोटो या टीवी सीरियल में देखे होंगे कि भगवान विष्णु प, के पैर दबाते हुए या पैर के पास बैठे हुए माँ लक्ष्मी सदैव भगवान विष्णु के पास विराजमान रहती हैं। इसलिए अगर हम भगवान विष्णु की पूजा श्रद्धा के साथ करते हैं तब माँ लक्ष्मी प्रसन्न रहेंगी और हमारे ऊपर अपनी कृपा दृष्टि बनाई रहेंगी। दोस्तों, विष्णु भगवान की पूजा करने के लिए हमें बृहस्पतिवार के दिन केले के पास, नहीं तो अपने घर के मंदिर में विष्णु भगवान का फोटो रखकर पूजा कर सकते हैं। उस दिन हम व्रत भी रह सकते हैं और न हो सके तो उनकी पूजा हम अपने घर के पूजा स्थान पर रोज भी कर सकते हैं। घर के पूजा स्थान पर विष्णु भगवान का फोटो रखें। अपने घर का पूजा स्थान पूर्व और उत्तर की दिशा में बनाएं। फोटो पर चुंदरी चढ़ाएं। कोई भी फोटो या मूर्ति दोस्तों बिना कपड़े के नहीं रखनी चाहिए। पीतल के लोटे में पानी लें, गंगा जल थोड़ा सा डालें, उनके ऊपर छिड़क कर उन्हें स्नान कराएं। लेकिन दोस्तों, एक बात का ध्यान दें कि विष्णु भगवान या किसी भी देवी देवता की पूजा करने से पहले हमें भगवान गणेश की पूजा जरूर कर लेनी चाहिए। उनके बाद ही किसी देवी देवता की पूजा करनी चाहिए। विष्णु भगवान को स्नान कराने के बाद उन्हें पीला आसन लगाएं, उन्हें पीला फूल चढ़ाएं, फल चढ़ाएं, जो अपने कमाई का हो, किसी का उपहार स्वरूप दिया हुआ न हो। अगर अष्टगंध हो तो तिलक लगाएं, नहीं है तो पीला हल्दी का भी तिलक लगा सकते हैं। उसके बाद आप ओम नमो नारायण नमः मंत्र का जाप भी कर सकते हैं और आप चाहें तो पीला गुड़ या चीनी का भी भोग लगा सकते हैं। उन्हें तुलसी पत्र भी चढ़ाएं और एकादशी को चावल न खाएं और जो प्रसाद चढ़ाए हैं उसे किसी को न दें। आप अपने ही परिवार में उसे बांटकर ग्रहण करें। इस तरह से आप भगवान विष्णु की पूजा रोज भी कर सकते हैं, जिससे भगवान विष्णु और माँ लक्ष्मी की कृपा हमारे ऊपर बनी रहेगी। दोस्तों, पूजा करने के बाद आरती जरूर करें। और एक बात बताना चाहूँगा कि दोस्तों, आप देखे होंगे कि भगवान विष्णु के पैरों के पास माँ लक्ष्मी पैर दबाते हुए क्यों रहती हैं, तो हमारे शास्त्र के अनुसार महिला के हाथ में देवगुरु बृहस्पति वास करते हैं और पुरुष के पैरों में दैत्य गुरु शुक्राचार्य। जब महिला पुरुष के पैर दबाती है तब देव और दानों का मिलन से धन का लाभ का योग बनता है और माँ लक्ष्मी के विष्णु जी बहुत प्रिय थे, इसलिए माँ लक्ष्मी विष्णु जी के पैरों के पास रहती हैं। लक्ष्मी उन्हीं के पास रहती हैं जो हमेशा दूसरों के कल्याण करने का भाव रखता है। माँ लक्ष्मी भगवान विष्णु से इतना प्रेम करती हैं कि लक्ष्मी तभी प्रसन्न होती है जब भगवान विष्णु की पूजा होती है। तो मैं आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। तो मिलते हैं कुछ ऐसी ही ज्ञानवर्धक वीडियो के साथ। धन्यवाद।